हेलो फ्रेंट्स मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 का जो पेपर है बायोजी का जीव विग्यान का उसके बारे में जो आपके त्रहवांसिक एक्जाम होने वाले हैं उसकी द्रिश्टी से बहु करना है तो आईए बिना देर के स्टार्ट करता हैं पहले क्यूश्टन के साथ है फर्स्ट क्यूश्टन है कवक जगत में एलैंगिक प्रजनन किस विदी से होता है तो इसका जो आंसर रहेगा वे रहेगा कौनी डिया ऑप्सन नमबर दे सेगंड क्यूश्टन है डायनासोर सीरोसिस उत्पन करने वाला कारक है आपके सामने चार ओप्सन दे रखें वसा विटामिन तमाकू और एलकोहलिज्म तो आपका जो सही आंसर रहेगा वे रहेगा ओप्सन नमबर दे एलकोहलिज्म फोर बिटी जीव विस प्राप्त होता है तो इसका जो आंसर रहेगा वे रहेगा ओप्सन नमबर बैसिलस थुरिञ जी एंसिस नेच्ट हैं क्युश्ट नमबर फाइव पर्यावण से अनरक्षन अधिन्याम कब पारित किया गया तो जो परियावण से अनरक्षन अधिन्ह में वेव पारित किया गया था 1986 इसवी के अंदर ऑप्सन नमबर आपका एकदम करेक्ट आंसर है बढ़ते हैं सेकेंड क्रिश्टन की और सेकेंड क्युश्टन है जिसमें आपको सैजोडे बनाने है एका ब्यग के साथ महें तो आपके सामने ई और यह यह गरेक्ट आंसर हैं तो आप इनको डारेक्ट ऐसे कंणेक्ट कर सकते हैं और ऐसे याद कर सकते हैं तो आयू सी में आगे बढ़ते हैं क्विश्य नमर 3 की तरफ उससे पहले आप सभी से रिक्वेश्ट है कि जिन्हों ने चैनल को वी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन वैल को ओन कर ले जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से म में आपको रिक्तिस्तानों की पूर्ति करनी है पहला है बिना निशेचन के विक्सित होने वाले फलों को क्या कहते हैं तो उन्हें कहते हैं हम ए निशेचित फल तो आप उनको वन लाइनर क्यूश्टन के अकोर्डिंग भी याद रख सकते हैं और वस्तुनिट प्रश्टन प्रति पादित किया गया तो इसका जो आंसर रहेगा वे रहेगा सटन और थियोडोर बोवेरी द्वारा थर्ट नम्मर क्यूशन है किसी कोशिका कर्तोत तकी से पूर्ण पादप में जनित्र होने की छम्तक खाले जग कहलाती है तो यह कहलाती है पूर्ण सतता फूर्थ क्यूशन है प्रति बंदन एंडो न्यूकलियज एंजाइम डिने में विशिष्ट खाले जगे पैचानता है तो यह पैचाता है अनुक्रम क्यूशन नमर फाइव है विशाल अमेजन वर्षा वन को क्या का जाता है तो इने का जाता है प्रत्वी का फेपड़ा बढ़ते हैं क्यूशन नमर फोर की तरफ में आपको एक सब्दीय एक वाकि में उत्तर देना है तो पहला प्रेशन है आपका ग्रैफियनẩ फॉलिकल से अंड के बहर निकलने के प्रक्रिया क्या कहलाती है तो यह कहलाती है अंडो तसर्ग् Q2 है DNA के खंड का नाम जो polypeptide स्रंकला का स्लेशन करता है वह होता है AUG थर्ड है Matthew 9 को कोडित करने वाले कोडान का नाम क्या है तो यह है सिस्ट्रॉन फोर्थ Q2 है मचली पालन को क्या कहते हैं तो मचली पालन को कहते हैं हम PC culture Q5 है सुख्म जीवां द्वारा कीट या खर्पतवार नियंतरण पद्दितियों को क्या कहते हैं तो इसका जो आंसर है वह है जैविक नियंतरण अब लॉंग क्यूशन स्टार्ट हो चुके हैं तो आईए पहले क्यूशन के साथ Q5 है क्या कारण है कि मनुश के व्रशन उदर गुआ के बाहर इस्तित होते हैं तो इसका जो आंसर है नर्मे एक जोड़ी व्रशन उदर गुआ के बाहर पाए जाते हैं जो इसक्रोटम में बंद रहते हैं सुक्राण निर्माण के लिए तापक्रम सरीर के तापकरम से दो डिगरी से स्यस्यक्रस कम होना आवशक है अने था इस पर मैट ٹ्रो जैने से द्वार 190 के निर्माण की क्रिया पू mới नहीं हो पाएगी इसी कारण व्रशन का उदर गुआ से बाहर होना आवशक है क्यूश्च नमर्ट शिक्स है गायक संक्रण किसे कहते हैं एक उधारन दीजिए तो ये गायक संक्रण नहीं है यह है काईक संक्रण तो इसको काटके करने काईक संक्रण तो इसका अंसर है वैग्यानिकों ने पादपों से एकल्स कोशिकाएं अलग की हैं तथा उनकी कोशिका वित्ती का पाचन हो जाने से प्लाजमा जिल्ली द्वारा घिरान नग्र प्रोटोप्लास्ट प्रतक किया जा सकता है प्रते किस्म में वांचिनी अलक्षन विद्धमान होते हैं पादपों की दो विविन किस्मों से अलग किया गया प्रोटोप्लास्ट युगमित होकर संकर प्रोटोप्लास्ट उत्पन करता है जो आगे चलकर एक नए पादप को जन्म देता है यह संकर का एक संकर कहलाता है तता यह प्रक्रम एक संकरन कहलाता है तो दोस्तों नमर साथ है आपका प्रसब किसे कहते हैं प्रसब को प्रेरित करने वाले हार्मोन का नाम लिखिए तो इसका अंसर देखें देखें कुछ पार्ट यह रहा इसका और कुछ पार्ट यह रहा तो इसका स्क्रीन सोट ले रहा है और अपने फ्रेंट्स में शेयर कर दें जिससे व क्रिश्चे नम्र 9 है, ग्रीन हाउस प्रवाव के बारे में लिखिये, क्रिश्चे नम्र 10 है, ऑपेरान मौडल क्या है, लैक ऑपेरान की सनरचना समझाईए, समझात यवं समव्रती अंग में अंतर लिखिये, प्रस्टेंगे 12 है प्लाजमोडियम का जीवन चक्र को चित्र सहीत समझाईए प्रस्टेंगे 13 है प्रती रक्षी पदार्थ की संरचना का सचित्र वर्णन करो प्रस्टेंगे 14 है वाहित मल क्या है ये हमारे लिए किस प्रकार हानी प्रत है 15. अनुप्रवास अंसादन का चित्र सहीत संचिप्त वर्णन कीजिए 16. लेंगिक एवं एलेंगिक प्रजनन में अंतर लिखिए 17. एक संकर क्रोश का प्रयोग करते हुए प्रवाविता नियम की व्याक्या कीजिए 18. मरूदवित पौदों में पाए जाने वाले आकार किया है अनुकूलन को लिखिए 19. खादिस रंकला का वर्णन कीजिए 20. सुक्राण की संरचना बनाईए तो यह ते सारे इंपोर्टेंट क्यूशन जो आपके एक्जाम में आ सकते हैं इसलिए सारे कुशनों को डंक से देख ले याद कर ले दोस्तो आपको कुछ बैक्ग्राउंड में आवाजा आ रही होंगी मोर की टेक्टर की तो इनको आप एगनोर कीजिए और कुशन आंसरों पे ध्यान दीजिए गाउं में ऐसी आवाज आती रहती हैं तो इनको एगनोर करें और कुशन पेपर पे और उनके आंसरों पे ध्यान दे तो ये तिशारे इंपर्टेंट कुशन जो आपके एक्जाम में आ सकते हैं करने और करें और आपने फ्रेंट्स में जरूर सेयर करें और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को सुब्सक्राइब करना ना भुलें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में सभी को एक्जाम के लिए best of luck थैंक्यू